Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे SEPTRAN TABLET के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस के अंदर SEPTRAN TABLET USE की जाती है। साथ ही जानेंगे उसके DOSE के बारे में, उसका डेली DOSE वगैरह क्या होता है, उसके SIDE EFFECTS क्या डेवलप हो सकते हैं एंड वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस को सीखेंगे डिटेल में आज के लेक्चर के अंदर। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और सीखते हैं SEPTRAN TABLET के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture और साथों साथ disease and medicine related course PharmaRocks की ऐप पर सीखे अलग अलग दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके DOSE क्या होते हैं, SIDE EFFECTS क्या डेवलप होती है, WARNINGS क्या रहते हैं, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या रहते हैं, वो भी सरल भाषा में एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। तभी डाउनलोड करिए एप्लीकेशन PHARMAROCKS की जो एंड्रॉइड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, एप्पल आईफोन ऐप है ऐप स्टोर पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब सीखते हैं SEPTRAN TABLET के बारे में। तो सेप्ट्रान जो है वो ब्रांड नेम है और ये एक ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम कहते हैं ANTIBIOTICS, और ये सल्फोनेमाइड क्लास का एंटीबायोटिक ड्रग है। और इसका जो मेन काम है कि जो इन्फेक्शियस हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं, कि ऐसे बैक्टीरिया कि जिनके कारण अलग अलग बीमारियां होती है, तो वो बैक्टीरिया को जो है वो किल करती है, उनकी ग्रोथ को जो है वो कम्प्लीटली स्टॉप कर देती है और जिससे आगे जाके जो इन्फेक्शन जो है वो कम हो जाता है। तो इसी के कारण जो अलग अलग जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं उसके इलाज में सेप्ट्रान के जो टैबलेट है जो है वो यूज़ किए जाते हैं। आगे उसके कंटेंट के बारे में समझे तो सेप्ट्रान जो इसका ब्रांड नेम है, बट उसका जो अंदर जो कोई कंटेंट है, कौन सी ड्रग है, तो वो है CO-TRIMOXAZOLE करके मेडिकेशन है। और ये मेडिकेशन जो है वो दो ड्रग्स के कॉम्बिनेशन से बनता है कि एक रहता है Trimethoprim और दूसरा रहता है सल्फामिथोक्साजोल। तो यहाँ पे CO-TRIMOXAZOLE के अंदर क्या रहता है कि एक पार्ट रहता है Trimethoprim का, एक पार्ट मतलब कि यहाँ पे आप लेबल देखोगे तो पता चलेगा कि एक पार्ट में यहाँ पे Trimethoprim जो है वो 80 मिलीग्राम जितना है, तो उससे पाँच गुना पांच पार्ट रहते हैं सल्फामिथोक्साजोल के। कि यहाँ पे आप देख सकोगे कि सल्फामिथोक्साजोल दिया गया है 400 मिलीग्राम। तो इस तरह से वन जेम फाइव प्रपोजन या फिर फाइव जेम वन के प्रपोजन में रहता है कि सल्फामिथोक्साजोल समझो कि पाँच गुना है तो Trimethoprim जो है वो एक गुना रहेगा और इस तरह से S M X and T M P का ये कॉम्बिनेशन बनता है कि जिसके अंदर सल्फामिथोक्साजोल जो है वो 400 मिलीग्राम है और Trimethoprim जो है वो 80 मिलीग्राम और उनके कॉम्बिनेशन से जो मेडिकेशन तैयार होती है उसको CO-TRIMOXAZOLE कहा जाता है। और इसी का ये मार्केटेड फॉर्मुलेशन है ये SEPTRAN TABLET की, जिसके मैन्युफैक्चर हम यहाँ पे देखें तो जी एस के ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जी एस के जो है जी एस के फार्मास्यूटिकल की जो ग्लैक्सो फार्मा जो कहा जाता है ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन उसके जो है वो मेन मैन्युफैक्चर यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर ये मेडिकेशन are x मतलब कि प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, लाल लकीर भी यहाँ पे हम देख सकते हैं। और शेड्यूल एच का ये ड्रग है, तो वार्निंग ये रहती है कि अगर आप उसको रिटेल में बेचते हैं तो प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको बेचना रहता है एंड लाइट से उसको प्रोटेक्ट करना होता है। साथों साथ जो है वो बच्चों से दूर रखनी होती है, खास करके जैसे वो सेल्फ मेडिकेशन वगैरह ना करे और फिजिशियंस के डायरेक्ट कंसर्न के साथ उनके प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही प्रॉपर ये मेडिकेशंस जो है वो ली जाती है। उसके बेसिक यूज़ समझे तो स्पेशली जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसको ट्रीट करता है ये SEPTRAN TABLET. तो एक तो लंग इन्फेक्शंस के अंदर सबसे ज़्यादा ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ किए जाते हैं कि जब हमारे फेफड़ों के अंदर इन्फेक्शन होता है, जैसे कि जो इन्फेक्शन होता है जो हमारी एयरवेज ट्यूब है कि जो ब्रोंकाइज वगैरह है, ब्रोंक्यूल्स वगैरह है, उसमें समझो कि यहाँ पे आप देखो कि ऊपर के डायग्राम में दिखाया गया है कि नॉर्मल और हेल्दी ब्रोंक्यूल्स एंड एल्वियोली जो है वो दिखाया गया कि जो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर लंग्स के अंदर जो है वो प्रेजेंट होती है। तो यहाँ पे जो लंग्स के जो ब्रोंक्यूल्स वगैरह है, एल्वियोली है, ये नॉर्मल है, जबकि यहाँ पे समझो कि बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के कारण आगे जाके जो नीचे वाली कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जिसको हम कहते हैं लंग इन्फेक्शन, कि जिससे क्या होता है कि वहाँ पे जो है वो पानी भर जाता है, फ्लूइड फील हो जाता है, फिर वहाँ के जो उसकी थिकनेस होती है वो इंक्रीज हो जाती है, और स्टिफनेस जैसा हो जाता है, इन्फ्लेमेशन देखने को मिलती है। और ये वाली कंडीशन के नीचे वाले डायग्राम में जो दिखाया गया कि वो पूरा एरिया जो है वो कम्प्लीटली इन्फेक्टेड होता है कि वहाँ पे फ्लूइड जमा हो जाना, पानी भरना, साथों साथ उसकी जो वॉल होती है वो काफ़ी ठीक हो जाती है और पर्सन को ब्रीथिंग वगैरह करने में भी प्रॉब्लम होते हैं। तो इसको ट्रीट करता है ये सेप्ट्रान का टैबलेट कि ये जो बैक्टीरिया के जिन्होंने ये इन्फेक्शन किया है उनकी ग्रोथ को कम कर देगा कि जिससे ये संक्रमण जो ये जो इन्फेक्शन है वो धीरे धीरे कम हो जाता है। उसी तरह से जो यूरिनरी ट्रैक के अंदर इसी तरह से जब इन्फेक्शन फैलता है तो उसको भी ठीक करता है ये SEPTRAN TABLET. फिर जो ईयर इन्फेक्शन होता है उसमें भी ये प्रिस्क्राइब की जाती है कि ईयर के अंदर इन्फेक्शन हुआ है और वहाँ पे जो संक्रमण है वो कम नहीं हो रहा, तो उस वक्त बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कम करने के लिए सेप्ट्रान के टैबलेट प्रिस्क्राइब की जाते हैं। इंटेस्टाइन्स के अंदर इसी तरह से बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, फिर जो ट्रैवलर्स डायरिया की जो हम कंडीशन कहते हैं, या फिर इम्पेटिगो की लाल कलर के जो सोर्स है वो आपके फेस के आसपास जो है वो डेवलप होते हैं। एक टाइप का देख लो कि इन्फेक्शन हो जाता है फेस के ऊपर, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, तो उसको ठीक करता है ये सेप्ट्रान का टैबलेट। फिर Infected cuts and wound, मतलब कि यहाँ पे आप देखो कि ये जो घाव लगा है और ये घाव समझो कि इन्फेक्टेड हुआ है, कि ये घाव जो है वहाँ पे इन्फेक्शन हुआ है बैक्टीरिया के कारण। तो अगर आप समझे कि कोई एंटीबायोटिक मेडिकेशंस नहीं लेते तो ये घाव जो है वो जल्दी से आगे जाके नहीं भरेगा। तो घाव अच्छे से सूख जाए और वो प्रॉपर जो है वो नॉर्मल कंडीशन में हो जाए कि ये जैसे यहाँ की स्किन है तो इस टाइप के ये एरिया की जैसे स्किन है ऐसे नॉर्मल कंडीशन में जाने के लिए जो है वो सेप्ट्रान के टैबलेट पेशेंट को दिए जाते हैं। कि कई बार आप पाउडर वगैरह तो लगाते हैं, ड्रेसिंग्स वगैरह करते हैं, बट ओरली जो है वो सेप्ट्रान के टैबलेट भी पेशेंट को दिए जाते हैं कि जो Infected cuts होते हैं, वाउंड्स होते हैं, उनके हीलिंग के लिए भी दी जाती है कि वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन ज़्यादा ना फैले। और कई बार क्या होता है कि जब इस तरह के घाव लग जाते हैं और वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं तो वो घाव जो है वो लंबे समय तक रहते हैं, तो वो घाव आपके जल्दी से भर जाए, वो घाव सूख जाए, उसके लिए भी ANTIBIOTICS के तौर पे सेप्ट्रान टैबलेट यूज़ किए जाते हैं। फिर यूटीआई में भी यूज़फुल है। फिर जो एमआरएसए की जो कंडीशन कही जाती है कि एक टाइप के स्किन इन्फेक्शन से कि जिसको कहा जाता है कि methicillin resistant staphylococcus aureus skin infection कहा जाता है, तो एमआरएसए टाइप के जो स्किन इन्फेक्शन है उसमें भी ये मेडिकेशन यूज़फुल साबित होता है। ट्रैवलर्स डायरिया, फिर जो लंग इन्फेक्शन की जो हमारी बात हुई तो एक टाइप का रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन में यूज़फुल है, कॉलेरा के इलाज में भी यूज़फुल है, न्यूमोनिया और स्पेशली जो एच I V AIDS वाले जो पेशेंट है और उनको न्यूमोनिया होता है तो उस वक्त ये सेप्ट्रान के टैबलेट उनको प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। एंड जो इम्यूनोसप्रेशन के जो दूसरे रीजंस होते हैं, स्पेशली बैक्टीरियाज के कारण जो प्रॉब्लम होते हैं, तो वो सभी में ये मेडिकेशन जो है वो यूज़फुल साबित होती है। उसकी MECHANISME समझे तो CO-TRIMOXAZOLE किस तरह से काम करता है, तो एक आप सिंपल एक प्रोसेस समझे कि किसी भी बैक्टीरिया के अंदर अपना डीएनए का सिंथेसिस करना जरूरी होता है। तो ये डीएनए के सिंथेसिस करने के लिए उसको ज़रूरत पड़ती है फॉलिक एसिड की। तो फॉलिक एसिड जो है वो प्रोड्यूस होता है एंड यूज़ होता है बैक्टीरिया के द्वारा अपने डीएनए को बनाने के लिए, एंड आगे जाके वो वो डीएनए बना के अपना रिप्रोडक्शन करता है। डीएनए का फिर रेप्लिकेशन होता है कि एक में से फिर दूसरा डीएनए तैयार होगा, फिर उसमें से एक और डीएनए तैयार होगा, इस तरह से फिर डीएनए के रेप्लिकेशन चालू होती है। तो बैक्टीरिया को अपनी ग्रोथ करने के लिए, अपना रिप्रोडक्शन करने के लिए डीएनए का रेप्लिकेशन करना जरूरी है, साथों साथ डीएनए को बनाना भी जरूरी है। तो इसीलिए ये फॉलिक एसिड जो है वो इन्वॉल्व होते हैं। तो यहाँ पे आप देखो कि ये जो पूरा पाथवे देख रहे हैं तो वो पाथवेज के अंदर जो सल्फोनेमाइड्स जो है वो क्या करते हैं, फॉलिक एसिड का जो सिंथेसिस है वो इनहिबिट कर देते हैं। तो सल्फोनेमाइड्स के अंदर जो हमारी ड्रग है CO-TRIMOXAZOLE, तो वो क्या करता है, ब्लॉक करता है और साथों साथ इनहिबिट करता है फॉलिक एसिड के प्रोडक्शन को। अगर आप समझो कि ये फॉलिक एसिड समझो कि नहीं बन रहा, कि टेट्राहाइड्रोफॉलिक एसिड ही समझो कि नहीं बनेगा, तो आगे जाके डीएनए नहीं बनेगा, और डीएनए नहीं बनेगा तो बैक्टीरिया का जो मल्टीप्लिकेशन जो है वो क्या हो जाएगा, प्रिवेंट हो जाएगा, कि जिससे बैक्टीरिया जो है वो अपनी ग्रोथ नहीं कर पाएगा, और ग्रोथ ना होने के कारण जो स्प्रेड नहीं होंगे वो, कि उनकी जो स्प्रेड होने की जो कैपेसिटी है वो स्टॉप हो जाएगी, और जिससे इन्फेक्शन भी धीरे धीरे जो है वो कम होता जाएगा। तो इस तरह से ये CO-TRIMOXAZOLE मेडिकेशन काम करती है, और यही मेडिकेशन को लेकर जो मार्केटेड फॉर्मुलेशन है सेप्ट्रान जो बनाया गया है, उसकी हम DOSE की बात करें तो ट्राईमिथोप्रिन और सल्फामिथोक्साजोल का जो कॉम्बिनेशन जो हम आज डिस्कस कर रहे हैं कि जिसके अंदर 80 मिलीग्राम जितना ड्रग है ट्राईमिथोप्रिन और 400 मिलीग्राम जितना है सल्फामिथोक्साजोल, कि यहाँ पे भी लिखा है कि Trimethoprim 80 जितना है, सल्फामिथोक्साजोल 400 मिलीग्राम है। तो ये टैबलेट जो है वो दो टैबलेट लेते हैं और दिन में दो बार दो दिन तक ही। जब भी ट्रीटमेंट समझो कि स्टार्ट होती है तो इस तरह से दो टैबलेट पेशेंट लेते हैं कि हर 12 घंटे पे दो टैबलेट लिए जाते हैं, कि यहाँ पे भी लिखा है कि dose two tablets every 12 hours. तो इस तरह से समझो कि यहाँ पे जो ब्लिस्टर दिया हुआ है तो ये वाली एक टैबलेट और ये वाली एक टैबलेट जो है वो आप लेंगे, और फिर नीचे वाली जो टैबलेट है वो दूसरे टाइम पे लेंगे। तो इस तरह से दो टैबलेट्स आप कॉम्बिनेशन में लेते हैं हर 12 घंटे पे, कि ये वाला कॉम्बिनेशन लिया, फिर एटलीस्ट 12 आवर्स बीते और उसके बाद दूसरे नीचे वाली दो टैबलेट्स आप लेते हैं। तो ये हो गया बीडी कि दिन में दो बार आपने लिया और वो भी दो दिन तक इस तरह से आप जो है वो शेड्यूल फॉलो करेंगे। फिर ये दो दिन तक का समझो कि शेड्यूल फॉलो हो जाता है किस तरह से टोटल चार टैबलेट जो है वो आप ले लेंगे। मॉर्निंग टोटल चार टैबलेट हो गई आपकी एक दिन की, और दूसरी चार टैबलेट हो गई दूसरे दिन तक की। जिस तरह से ये चार प्लस चार टोटल आठ टैबलेट जो है वो आपने पहले दो दिन में लिए टोटल ट्वेल्व आवर्स के टाइम इंटरवल पे। अब आप नेक्स्ट क्या करते हैं, दूसरे जो पाँच से सात दिन की जो ट्रीटमेंट होगी उस वक्त एक टैबलेट जो है वो लेंगे दिन में दो बार, कि फिर वन वन इस तरह से हो जाएगा। फिर दूसरे दिन ये टैबलेट, तीसरे दिन ये चौथे दिन का और ये पाँचवें दिन का। तो इस तरह से रहेगा कि आप फिर उसके बाद की जो ट्रीटमेंट चालू होगी तो पहले दिन पे आप जो है वो दो टैबलेट लेंगे ट्वेल्व आवर्स के डिफरेंस पे, फिर दूसरे दो टैबलेट जो है वो ट्वेल्व आवर्स के डिफरेंस पे, तो वन टैबलेट जो है वो बीडी इस तरह से यूज़ की जाती है पाँच से सात दिन तक। तो जब ट्रीटमेंट साथ शुरू होती है तो उस वक्त पहले दो दिन तक दो टैबलेट लेते हैं हर बारह घंटे पे और उसके बाद एक टैबलेट लेते हैं हर बारह घंटे पे पाँच से सात दिन तक। उसका स्पेक्ट्रम हम समझे तो माइक्रोबियल जो स्पेक्ट्रम है कि कितने अलग अलग माइक्रोबियल स्पीसीज के सामने ये मेडिकेशन इफेक्टिव है, because ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है तो साल्मोनेला टाइफी के सामने भी ये यूज़फुल साबित होता है, सेराटिया के सामने भी उसकी यूज़फुल है, क्लेप्सियला में भी ये यूज़फुल साबित होता है, एंटेरोबैक्टर है, यर्सिनिया एंटेरोकोलाइटिका का जो इन्फेक्शन होता है, फिर न्यूमोसिस्टाइस जीरोवेकी के इन्फेक्शन में, स्टेफाइलोकोकस ओरियस है, स्ट्रेप्टोकोकस पायरोजन से, सीगेला है, फिर ई कोलाई बैक्टीरिया है, इन्फ्लुएंजा है, गोनोकोकाई है एंड मेनिंगोकोकाई। तो ये जितने भी अलग अलग बैक्टीरिया से समझो कि आपके रिपोर्ट वगैरह करवाते हैं और उसमें ये इनमें से किसी भी बैक्टीरिया का इन्फेक्शन समझे कि आपको है तो ये सभी इन्फेक्शन के लिए सबसे बेस्ट रहेगा ये CO-TRIMOXAZOLE का टैबलेट, because उसका जो स्पेक्ट्रम है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम है। बहुत सारे ये नंबर ऑफ बैक्टीरियाज के कारण होने वाले इन्फेक्शन को ये मेडिकेशन ठीक करता है। अब जानना जरूरी है उसके SIDE EFFECTS क्या होते हैं। तो एक तो नोजिया वॉमिटिंग कॉमन है कि अगर आप ये मेडिकेशंस लेते हैं तो कई बार आपको उल्टी हो जाती है, जी घबराता है, जी मचलता है और फिर वॉमिटिंग हो जाती है। कुछ लोगों को डायरिया हो जाते हैं कि अगर हाई DOSE समझो कि उनको सूट नहीं होता या फिर किसी ने हाई DOSE में ले ली ये टैबलेट की जो हमने DOSE रिकमेंडेड किया वो DOSE तो सही है, पर आप उससे भी ज़्यादा डबल या ट्रिपल DOSE ले लेते हैं तो कई बार आपको डायरिया हो सकते हैं, स्किन के ऊपर ऐसे रैशेस डेवलप होना चालू हो जाएंगे। फिर स्टमक आपका डिस्टर्ब रहेगा कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक में डिस्टर्बेंस जैसा आप फील करेंगे कि जैसे नोजिया वॉमिटिंग होती है, फिर डायरिया होता है तो ऑब्वियसली आपको ऐसा फील होगा कि आपका स्टमक मतलब कि पेट खराब है, ऐसी कंडीशन फॉर्म हो सकती है। फिर आपके वाइट ब्लड सेल डिक्रीज हो सकते हैं और फिर लो ब्लड सेल काउंट मतलब कि जो ब्लड सेल्स जो वगैरह होते हैं हमारे कि चाहे आरबीसीज है या फिर डब्ल्यूबीसीज, उसका जो काउंट है वो डिक्रीज हो सकता है। कई बार लंबे समय तक ये मेडिकेशंस लेने से पर्सन मेंटल डिप्रेशन में जाते हैं, कई बार कुछ अनकॉन्शियस भी हो जाते हैं एंड लॉस ऑफ एपेटाइट मतलब कि आपकी जो भूख है वो कम हो जाती है। तो ये सब कुछ SIDE EFFECTS डेवलप होते हैं। तो अगर ये कोई साइड इफेक्ट ज़्यादा सीरियस हो जाती है तो तुरंत ये मेडिकेशन को लेना बंद कर दीजिए और तुरंत आपके डॉक्टर या फार्मासिस्ट को बता के दूसरे अल्टरनेटिव ANTIBIOTICS आप यूज़ कर सकते हैं।
अब जान लेते हैं उसके वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस। तो जो नियोनेट्स होते हैं कि जो फर्स्ट सिक्स वीक के जो नियोनेट्स होते हैं उनको ये मेडिकेशन आप कभी भी ना दें कि उनसे जो काफ़ी हार्मफुल इफ़ेक्ट्स उनके ऊपर हो सकती हैं। फिर एलर्जी कंडीशन है कि आपको CO-TRIMOXAZOLE की एलर्जी है, फिर सल्फोनेमाइड क्लास के जितने भी एंटीबायोटिक है उनकी समझे कि आपको एलर्जी हो जाती है तो कभी भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें, या फिर कोई भी कंपोनेंट की, चाहे आपको Trimethoprim की एलर्जी है या फिर सल्फामिथोक्साजोल की एलर्जी है तो एलर्जिक हो जाते हैं आप, या फिर ऐसे बॉडी पे हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस देखने को मिलती है तो SEPTRAN TABLET को यूज़ नहीं करनी चाहिए। फिर हमने अभी साइड इफेक्ट देखा कि ये जो हमारे ब्लड सेल्स होते हैं उनको डिक्रीज करता है, और ऑलरेडी आपके ब्लड सेल और उसमें भी समझो कि ब्लड के अंदर प्लेटलेट काउंट आपका लो है तो ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें कभी भी। फिर आपके बॉडी के अंदर आरबीसीज भी कम है या फिर उनका लेवल जो है वो काफ़ी एबनॉर्मल है तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करनी चाहिए। फिर फिनाइल कीटोन्यूरिया की जो कंडीशन वाले पेशेंट है वो भी उसको यूज़ ना करें। फिर अगर किसी को लीवर या फिर किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम कि लीवर फेल है, किडनी डिसीजेज है या फिर लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम है तो भी उसको यूज़ ना करें। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो प्रेगनेंसी के दौरान भी ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करनी। एंड अगर आपको कोई हिमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर है, ब्लड रिलेटेड कोई भी बीमारियां है तो ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। और सबसे स्पेशल नियोनेट्स के अंदर भी आप यूज़ ना करें कि जो फर्स्ट सिक्स वीक के जो नियोनेट्स होते हैं। तो ये थे उसके warning and contraindication SEPTRAN tablet के। तो जैसे यहाँ पे सीखा ऐसे ही दूसरी दवाइयों के बारे में सीखे PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन पे एक साल तक सरल भाषा में अफोर्डेबल प्राइस में अलग अलग दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning and contraindications. तो अभी डाउनलोड कर लीजिए एप्लीकेशन PHARMAROCKS को कि जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, एप्पल आईफोन ऐप है ऐप स्टोर पे, लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी, या फिर nine zero one six three one two zero two zero number पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं कि जिससे लिंक्स वगैरह हम आपको प्रोवाइड कर देंगे कोर्सेज़ की। तो ज़रूर से डाउनलोड करिए एप्लीकेशन PHARMAROCKS की जो एंड्रॉयड ऐप है गूगल प्ले स्टोर पे, एप्पल आईफोन ऐप है ऐप स्टोर पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.